कुछ स्किन्स जो हैं वो बहुत जादा ओईली होती हैं कुछ ओईली और एक्नी प्रोन होती हैं कुछ ऐसी होती हैं जिन पर एक्टिव एक्नी चल रही होती हैं कुछ ऐसी स्किन्स होती हैं कि वो मिचोर होती हैं कुछ ऐसी होती हैं जो के मिचोर और ड्राइव होती हैं और आप चाहें, तो आप क्लिनिक पे जाके फेशल करवा सकते हैं, वो स्किन टाइप है, अक्टिव एक्नी वाले, जिस स्किन के उपर एक्टिव एक्नी हो, वो खुद घर में फेशल ना करें, तो ज्यादा बेतर है, उनके लिए बहुत अच्छा है, बहुत बेतर है कि वो किसी क्लिनिक में जो इस पे जाएं और वहां से फेशल करा लें, खुद से वो लोग फेशल ना करें, वाकि सब स्किन टाइप्स वाले जो हैं वो घर में बैठे बैठे फेशल कर सकते हैं, आज कर जो हमारा टॉपिक है वो है वाइटनिंग फेशल अट होम, ठीक है, कि घर में व अप तरे हाथों से अपनी चीज़ों से सबसे पहले ऑ क्या होता है थो अज है, थो का होता है थो three main purposes है, थो three advantages थो three objectives है थो एक्या है, सबसे पहले तो यह है और आपकी daiden layer हे उसको हटाता है जो skin के उपर dead cells होते हैं, उनको हटाता है, उसके इलावा second क्या है, second है जी, कि ये deep cleansing करता है, ये आपकी skin की गहराई में जाके सफाई करता है और number three क्या है, number three है कि आपकी skin को नरिश करता है, यानि कि आपकी skin को जिन चीजों की जरूरत होती है, उस तक वो चीजें पहुंचाता है, जिस तरह हमें खाने की जरूरत होती है, हमें ताकत की जरूरत होती है, उसके इलावा हमें even vitamins की जरूरत होती है, उसी तरह से हमारी skin को बहुत सारी चीजों की जुरूरत होती है, जो के essential में आते हैं, तो ये भी उन्ही को, उसी को हम nourishment कहते हैं, तो ये इसके nourishment में भी help करता है। अब आजाता है कि फेशिल कैसे कर सकते हैं, फेशिल के जो मेंन स्टेप्स हैं वो मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन मैं फिर से कह रही हूँ, मैं पहले भी कहती रही हूँ, मैं अभी भी कह रही हूँ, कि फेशिल के किसी स्टेप में ब्लीच नहीं आती, फेशिल के किसी इसके बीच इस्तमाल नहीं की जाती है, but for some how, हमारे हाँ उसको बेदर्दी से इस्तमाल किया जाता है, और किसी भी तरह का facial हो, कोई skin polishing कह रहा हो, उसके अंदर bleeच दली ही होती है, और bleeच जो है, वो हामफुल होती है, और वो इस इंस्टेंटली तो आपको लगता है, हैं सबसे पहले पटा रही हूं पहली चीज है कि एक ब्लीच ये किसी step में ये fashion कि किसी step में ब्लीच इंवाल्व नहीं होती और जो दूसरी चीज है वह स्टीन अपनी स्किन को डाइरेक्ट स्टीन देना ये वाले दो स्टेप एक टो ब्लीच और एक स्टीन ये पूरी दुनिया में उपसिलीट हो चुके में हैं, यानि कि पूरी दुनिया से खतम हो चुके में हैं, इनको तो आपने करना ही नहीं है, और यापके माइंड में भी होने चाहिए, ठीक है, अच्छा जी, अब हम आजाते हैं, कि सबसे पहला स्टेप क्या है, सबसे इस पहला स करें। करें जाया हैं थानीस अनलाइस करें। एक है आनलाइसाप नहीं कöm पेसे काना होता है कि स्कीन थया है कि आपकीजिफ चिन नहीं और शीछ किस Cam ज़ो हमें रहे वहार तुकाया होथी हमने कुछ तों बहुत स्कीन था मीज़ड़ी होखी है और कुछ ड्राय होती है मेचोर ना भी हूं तो वो ड्राय स्किन होती है हम हर तरह की स्किन टाइप के ऊपर फेशल कर सकते हैं एक इन टाइप जिसके उपर आपने घर में खुद भी बीवेशल ट्रायिय करना और सलॉन तो जाना ही नहीं है अगर आप चाहें, तो आप क्लिनिक पे जा के फेशल करवा सकते हैं, वो स्किन टाइप है, अक्टिव एक्नी वाले, जिस स्किन के उपर अक्टिव एक्नी हो, वो खुद घर में फेशल ना करें, तो जादा बेतर है, उनके लिए बहुत अच्छा है, बहुत बेतर है कि वो क् सबसे पहला स्टेप होता है कि होता है, सबसे पहला स्टेप है चलिंजिंग, सब से पहले आपने करनी हैं, क्लिंग commenAm क्लिंग आप के पेस से मेक अप, आपके अफंड़क, समाइसराईजर, जो कोई पी ऐसी चीज जो के अपने सब्सक्रेंप डूँपनी कैन शीज की आपि सेटल हो जाती है, तो आपके पोर्स को साफ करने के लिए डीप ली आपने सबसे पहला स्टेप, स्टेप नमर वन क्या लेना है, आपने करनी है, जी क्लेंजिंग, मैं आपको यहां पे क्लिंजिंग की डिफरेंiquer कीais messaging जो है वह दिखा रह hamburger कि देखें यह में आपको बहुत ही जबरदस जो है वह लिए खंच जण और हो अर तरीका क्या होता है कि जणा करने का वह भी मैं आपको बताती हूं जड़की यह ईह आल से च्रपी ब्रवाइडि स्किन का पंते हैं। और मैं आपको दिखारी हूं यह जो है यह उनको यूंजर करता जिनकी बहुत जाधा औरली संब यह बनते हैं या उनकी स्किनके ऊपर दाने भी बन जाते हैं। इक्ोर फी प्लेंसीं ठीक है तिखें यह मैं आपको दिखारी हम क्लिंजिंग जेल अपकी जो चुछ जो पने करना कैसे होता है इसके लिए बहुत जरूरी है कि आप अपने हाथों को गीला करें प्रॉपरली और उसके बाद वह गीले हाथ जो है वह अपनी स्किन के ऊपर अपने फेस की स्केन और ठीक है उसके बाद आपने यहां पर क्लिंजिंग जेल को लेना है जो भी क्लिंजिंग बाम है या क्लिंजिंग क्ले है उसके बाद आप इसको सारे के सारे टिप्स पर डिस्टिब्यूट कर लेंगे और उसके बाद आपने इसको जेंटली इस तरह से रब करते हुए पूरे तो आइ मेकप रिमुवर्स मिलते हैं उनसे रिमूव करना जाए ठीक है अचा जी यह होगी क्लेंजिंग यह हो गया इसका फर्स्ट अब आज आते हैं हम सेकंड स्टेप पे सेकंड स्टेप है जी फेस वाश फिर आपने अपने फेस को वाश करना है फेस वाशे मैं आपको डे करना है फिर अपना फेस वाश जो है वाप यहां पे लेंगे फिर इसको ऐसे डिस्टिव्यूट करेंगे और फिर फेस के ऊपर ऐसे लगा के और उसके बाद उसको आप खुले पानी से रिंस कर लेंगे साफ कर लेंगे उसे ठीक है फिर आम आजाते हैं जी थर्ड स्टेप फिर्ड स्टेप क्या है इसको की थो पूली एशन अच्छा इसमें होता है कि जो सॉट्छी उती है वह बहुत इंपर्टर्टन स्टेप होता है इसको को मेफ एश provide sure can nextwest है फिर वाप की अजाफ को झाने लेयर को तारती है मैं आपको दोटीन तरह की अदोल एशन दिखा ने आप एक्सपोलियेट करते हैं ठीक है यह उन लोगों के लिए जिनकी स्किन के ऊपर जो है वो एक्टिफ एक्नी है वाइट है ब्लाक हैट है यह बहुत ज्यादा ओली रहती है ठीक है यह उनके लिए है अब मैं आपको कुछ और जो है वो दिखाने वाली हूं जो है यह उन लोगों के लिए है जो बेसिकली जिनकी फेस के ऊपर निशान पड़े हैं पिग्मेंटेशन है अनिवन टोन है या कलर जो है वो डल हुआ है या फिर जो है वो संटैन हुआ है ठीक है तो यह उन लोगों के लिए बहुत ही बहतरी है ठीक है फिर मैं आपको एक सारी स्टेप्स को जो है, वो दुबारा रिपीट करती जाओंगी, जो है, जो है, obviously, आप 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 rice के around नहीं करते, आप फुल फेस पे और नेक पर begitu कर सकते हैं, एवन आप अपने हैं और फेट कर सकते हैं, ठीक है अचा, अपने आपको, एक और पीलिंग ज़ दिखा दीने, यह जो है, यह और टीपक्रिंग करती है, और यह जो है, बेसिकली सरफिस के उपर करती है, This is called as enzymatic peel जो के exfoliation कराती है आपकी स्किन की यह जो है यह deep peel करती है इसको आप फेशिल में रखना चाहते हैं आट करना चाहते हैं तो आप पूरे महीने में सरफ एक दफा करेंगे बार बार नहीं कर सकते ठीक है इसको भी आप बार बार कर सकते हैं और यह जो मैंने आपको बाकी तीनों दिखाई हैं इनको भी आप बार बार यूज कर सकते हैं ठीक है यह थ्री मैंने आपको दिखाती है अच्छा जी अब होगी हमारी exfoliation अब जब हमने exfoliation कर ली तो उसके बाद हमने क्या करना है exfoliation के बाद आप अपने face को साफ कर देंगे सबसे पहले हमने की cleansing cleansing जो है वो आपने 10-12 seconds करनी होती है यह minutes के लिए नहीं की जाती है ठीक है minutes के लिए नहीं होती है seconds के लिए होती है तो 10-12 seconds जो है वो more than enough होते है for full face and neck ठीक है उसके बाद आजाता है face wash exfoliation exfoliation जो आपने करनी होती है वो भी आपने 10-12 seconds तक करनी होती है उससे ज़्यादा आपको नहीं required होती है उससे जादा मत करें और exfoliation जो है वो आपने अपनी eyes के around जो skin है उसके उपर नहीं करनी होती है उसके बाद आजाता है next step अब आपने इसको wash कर दिया next step है facial massage facial massage जो है वो बहुत ही जरूरी step होता है और बहुत important step होता है क्यों? Because facial massage के थूँ जो है वो हम अपने muscles को एक तम से tone up कर गते हैं ठीक है अब जैसे मैं आपको ये वाली cream दिखा रही हूँ for the massage ठीक है आप भी कोई भी massage cream भी ले सकते हैं मेरे हमारे पास तो जैसे बहुत सारी है तो अब दिखा देते हैं जैसे मैं आपको एक ये वाली दिखा रही हूँ जिनकी skin जो है वो मिचोर हो या जिनकी skin जो हो थोड़ी dry side पे हो वो इसको यूज कर सकते हैं और जिनकी acne prone है या whiteheads, blackheads बनते हैं थोड़ी young skin है वो इसको यूज कर सकते हैं ठीक है तो ये दोनों में आपको massage cream दिखा रही हूँ जो आपने massage के लिए यूज कर लिए ठीक है तो ये वाला step हो गया massage मसाज कैसे करते हैं और कितनी देर के लिए करना है टू मिनिट्स एनफ होते हैं टू मिनिट्स से जादा आपको massage करने की जरूरत नहीं है ये जो बिल्कुल आपकी छोटी वाली finger होती है उसके आपने eyes के around massage करना है और उसके बाद बेसिकली जो है वो आप अपनी ये two fingers को जादा तर यूज करें ये जो ring finger होती है उसको और उसके साँ जो middle finger is use करेंगे ये तो आपने इस direction में Alexa आपको करनी है और ये इस ड violet करनी है और ये बी आपने आपने out put and upward ही कर ले है तो इस टरह से जो है वहाँ कि मसाज की direction हो गी लुगी वर 2 minute से जादा मसाज करने की आपको जरूरत नहीं है, ठीके जी, यह हो गया, अब इसके बाद क्या स्टैप आता है, मसाज जब आप ने कर ली तो उसके बाद आपने हल्का सा पानी लगा के इसको हटा दिया, जो एक्सस है, जो अगर आपके उपर एक्सस बच गया है, मॉइस्चिराइजर क मसाज क्रीम का, तो वो आपने हटा देना है, आप टिशु पेपर से हटाएंगे, पानी से वाश करने की ठीक हो गया, जब आपको कर लेंगे, तो नेक्स स्टैप क्या है, जी हां, नेक्स स्टैप है, मास्क, अब मैं आपको डिफरेंट तरा के मास्क दिखा रही हूं, ठीक यह पील-off मास्क को अप लगाएंगे, यह ड्राय हो जाएगा तो इसको आपने अपवर डिरेक्शन में पील-off कर लेना, इसको आप खेंच के उतारते हैं, ठीक है, उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूं, शीट मास्क, यह जो है, यह जो है, यह जो है, यह उन लोगों के यह जो है, फिक स्किन है, ओली स्किन है, यह उनके लिए है, यह जो मैंने आपको पहले दिखाया था, यह बिसिकली उनके लिए है, जो के जिनकी स्किन पर एक्टिव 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 करता है, या फिर इसलिए भी होता है, कि आपकी स् को यूज कर सकते हैं तो यह देखें मैंने आपको डिफरेंट तरा के मास्क जो है वो दिखा दिए जिए मास्क जो है वो 15 मिनिट से लेके 30 मिनिट तक लगाया जाता है अचा मैं आपको यह बता दूँ जैसे इसको वाश करके उतारना पड़ता है उसी तरह से जो पील-off मास् यह बतार लेते हैं उसके बाद वाश करने की ज़रूवत नहीं पड़ती और जो शीट मास्क सोते हैं इंको तो वाशी नहीं करते हैं इंको जब आप उतारेंगे तो जो एक्सेस आपकी स्किन पर लगावा होगा उस सारे का सारा आप इजर उदर लगा के एब्सॉब करा ल हैं यह और मास्क के बाद और जो next essential step है, व Arya is a toner तोपने this Toner को definitely use करना है जब आप Toner को यूज् wtukat लेंगे to Toner को यूज करने के बार जो next step है that is serum धिर उसके बाद आपने शिरूर अब लगाना किसी पीतरह का अरम लगाया जासकता है और skin type के हिसाब से ही आपके पास होना चाहिए vitamin C का serum लगाया चाह सकता है उसके इलावा blemishes और acne वाली skin वाले जो होते हैं वो basically जो है वो ना ऐसे ना माइक लगा सकते हैं जो अपनी skin को brighten up करना चाहते हैं वो vitamin C लगा सकते हैं या alpha albutyn लगा सकते हैं चिंकी skin बहुत ज्यादा dry है उपर से fine lines है या wrinkles है वो hyaluronic acid का लगा सकते हैं तो different तरह के serums अवेलिबल होते हैं तो आप वो serum लगा सकते हैं ठीक है और serum लगाने के बाद क्या करना है या उसके बाद में कोई स्टेफ रहता है जी हाँ उसके बाद जो last step है आपका वो आजाता है moisturizer ठीक है अच्छा moisturizers different करा के होते हैं जैसे यहां पर मैं आपको यह दिखा रही हूँ यह pore refining moisturizer है जिंकी skin के ऊपर open pores होते हैं वो यह बला moisturizer लगा सकते हैं आप कोई भी अपनी skin type के साब से moisturizer लगा सकते हैं और moisturizer लगाने के बाद एक और step क्या होगा कि जिस वकत आपने moisturizer कर लिया तो अगर day time है तो उसके बाद आप sunblock लगाएंगे अगर शाम हो चुकी भी है गुजर चुकी भी है तो उसके बाद आपको किसी भी sunblock की ज़रूरत नहीं है ठीके जी तो यह सारे के सारे हैं essential steps जो के घर में आप कर सकते हैं अपने लिए और facial कर सकते हैं और उसके इलावा डेट सके उतरती है तो जो चीजे आप अपी रूटीन में लगा रहे होते हैं उन सब की अच्छी होती है और उससे स्किन जो है वो बहुत हेल्दी और बहुत ब्राइटन आप और बहुत अच्छी रहती है ठीक है एक दफा फिर से मैं स्टेप्स उनको जो थर्ड स्टेप है वो है एक्सफोलियेशन जो फोर्थ स्टेप है वो आजाता है मसाज और उसके बाद जो फिफ्ट स्टेप है वो आजाता है मास्क और सिक्स्ट स्टेप जो है वो आजाता है टोनर और टोनर के बाद जो सेविन स्टेप होता है ताट इस यूर सिरम और सिर्म के बाद आजाएगा मॉइस्चिराइजर तो ये हो गए हमारे एसेंशिल एक स्टेप जिनको करके आप घर में बेहतरीन फेशिल कर सकते हैं और कोई आपको ये नहीं होगा कि ये मल्टिपल यूज की चीजे हैं या किसी के हाथ लग रहे हैं आप खुद कर रहे होंगे और मैं आपको बता हूँ जो टेलर मेड होगा मतलब आपकी जरूरत की चीजें और सुटिबल चीजें आपको दी गई होंगी और उसके तूप आप कर रहे होंगे डेफिनिटल उसका रिजल्ट ऑसम होता है बहुत अच्छा रिजल्ट आता है और जो सबसे जरूरी चीज ये है कि आप बजाएज के कि सेलॉंस में जाएं और वहां पे जाके फेशल करवाएं पैसे भी दें और स्किन खराब हो जाएं तो मैंने आपको बहुत मज़े से तरीका बताती है कि आप घर में बैठके कैसे अपना खुद से फेशल कर सकते हैं और अपनी स्किन को हेल्दी, फ्रेश और वाइट यानि के ब्राइट रख सकते हैं ठीके जी तो अपना बहुत खाल रखिएगा अल्ला हाफिस